वो भी टाइम था लेकिन उस टाइम का कोई मतलब नहीं था एक नल से बाल्टी में टपकने के रूप में चिन्नित ख्षण जिसे हमने अपना जीवन का उस टाइम मेरे गाओं के लोगों ने मुझसे दूरी बना ली थी क्योंकि वो बीमारी के फैलने से डरते थी हलांकि ये बीमारी इसलिए मैं वहां से निकल गया और मुझे आश्रम का रास्ता मिल गया ट्रीट्मेंट से पहले हम लास्ट जेनरेशन हो सकते हैं जो सफर कर रही हैं फिजिकल एफेक्ट से ये मेरी होप है अस्वस्थ महसूस करता हूँ मैं धन्जी की तरह क्ली अन्प्योर होना चाहता हूँ जैसे टाइम चलता है दित्तू ऐसे ही पानी भी बहता है अपने शक्तिशाली वेग से वो भी सतत कभी ना खत्म होने वाँ इसके अगले साइकल में ये अगला जीवन है हम पानी है मेरे बेटी अपने लाँ अपने लाँ ये लाँ लाँ अपने लाँ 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 बढ़ अपने लाँ हम कर दो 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 कर